नमस्कार, मैं हूं विजय विद्रोही और आप देख रहे हैं uncut. तो एक शेरनी ने पटकनी दे दी, एक घायल शेरनी ने पटकनी दे दी। टूटी टांग से एक घायल शेरनी ने बीजेपी को पटखनी दे दी। इस तरह की बातें अब कही जा रही हैं mamata banerjee की जीत के बाद। आखिर 10 साल आप शासन करते हैं, एंटी इनकम्बेंसी का सामना करते हैं, बहुत से आपके पुराने साथी आपको ऐन वक्त पर छोड़कर चले जाते हैं। आपके सामने बीजेपी जैसी पार्टी है जो स्ट्रेटजी बनाने में, पैसा खर्चने में, धन बल है, बाहुबल है, इसमें पूरा का पूरा वो कारपेट बॉम्बिंग करते हैं। मोदी जैसा बड़ा चेहरा है जो जनता से बहुत अच्छे ढंग से कनेक्ट होता है, अमित शाह जैसे भारी रणनीतिकार हैं, इसके बावजूद इतनी बुरी हार बीजेपी की। इस संदर्भ में कि बीजेपी खुद दावा कर रही थी कि 200 सीटें जीतेगी, इस संदर्भ में कि बीजेपी 2019 में 121 सीटों पर आगे थी, उस संदर्भ में बात कर रहा हूँ। वैसे 2016 का विधानसभा चुनाव में जो पार्टी 3 सीट जीतती है और 10% वोट लेती है, अगर वो 70, 75, 80, 85 सीटें जीत रही है तो एक बड़ी कामयाबी है। जो पश्चिम बंगाल से कांग्रेस का सफाया कर रही है, जो सीपीएम का सफाया कर रही है, तो अपने आप में बड़ी बात है। लेकिन आज बात उसकी नहीं हो रही, आज बात हो रही है ममता की कि ममता ने आखिर ये बड़ी कामयाबी हासिल कैसे की। एक बड़ी चीज़ रही ममता के साथ, माँ से ममता, माँ से मुसलमान, माँ से महिला। तो मुस्लिम वोटों ने ममता का साथ दिया। मुर्शिदाबाद और मालदा जैसे जो कांग्रेस के इलाके हैं, अधीर रंजन चौधरी के, एबी के गनी खां चौधरी के इलाके, वहाँ से लेफ्ट और कांग्रेस पूरी की पूरी साफ हो गई। तो ऐसे में ममता को ज़रूर मुसलमानों का बहुत बड़ा सहारा मिला। ये तो आगे जाके विश्लेषण से पता लगेगा। मुझे लग रहा है 70% वोट लोकसभा चुनाव में मुसलमानों का मिला था, इस बार शायद और ज़्यादा बढ़ गया होगा। करीब वहाँ 100 सीटें ऐसी मानी जाती हैं जहाँ मुस्लिम वोटों की संख्या 30% से ज़्यादा है। तो ऐसा सारा वोट ममता के पास आया। यही वजह है कि ममता अपने वोट बैंक में बढ़ोतरी भी कर रही है। दूसरा, महिलाओं ने साथ दिया। महिलाओं ने दो तरीके साथ दिया। एक तो पूरी देश भर में ममता एकमात्र महिला मुख्यमंत्री, 10 साल से वो महिला मुख्यमंत्री को देख रहे। ममता ने विक्टिम कार्ड खेला, सहानुभूति का कार्ड खेला, व्हील चेयर पर वो चुनाव प्रचार करती नजर आई। ये कहा कि देखिए मैं अकेली हूँ, सबके सब मेरे खिलाफ हैं, सब मेरे पीछे पड़े हुए हैं, धन बल है, बाहुबल है, लेकिन मेरे पास तो आप लोगों का सहारा है, आप लोगों के सहारे ही मैं आपकी सेवा करती रही हूँ, आप लोग और सहारा देंगे तो आगे सेवा करूंगी। रूपश्री, कन्याश्री जैसी बहुत सी योजनाएं हैं। बीजेपी भी बहुत सारी योजनाएं घोषणा पत्र में लेके आई महिलाओं के लिए, लेकिन महिलाओं ने ट्राइड एंड टेस्टेड यानी 10 साल से जिन योजनाओं का फायदा उठा रहे थे उस पर ज़्यादा यकीन किया। यही चीज़ हमने असम में देखी, जहां पर बीजेपी चुनाव जीत रही है तो उसके पीछे महिला वोटरों का हाथ है। यही चीज़ हम केरल में देख रहे हैं, जहां विजयन दोबारा सत्ता में आ रहे हैं एलडीएफ के वाम मोर्चा, तो वहां भी महिलाओं का बड़ा हाथ है। तो मुसलमानों का साथ मिला ममता को, महिलाओं का साथ मिला ममता को। तीसरी बात ये रही कि सॉफ्ट हिंदुत्व का कार्ड खेला। बीजेपी हिंदुत्व का कार्ड खेल रही थी, डिवाइड करने की कोशिश कर रही थी, ममता इस बात को समझ रही थी। तो कुछ लोग कहते हैं कि चंडी पाठ जब किया नंदीग्राम में, या फिर उन्होंने दुर्गा का मंत्र पढ़े, या फिर कहा कि जब सिंगूर और नंदीग्राम में सब हो रहा था तो उनके घर में भी पाठ और हवन हुआ करता था। तो ये बीजेपी के ट्रैप में ममता आ रही है, लेकिन बीजेपी के ट्रैप में ममता नहीं आ रही थी। बीजेपी को के बहाने वो जनता को बताने की कोशिश कर रही थी, मैं भी ब्राह्मण हूँ, मैं बनर्जी हूँ, मैं भी हिंदू हूँ, मैं भी हिंदुओं का ख्याल रखती हूँ और मुझे भी देखिए चंडी पाठ आता है, दुर्गा मंत्र आता है और मैं इन सब देवी देवताओं की पूजा करती हूँ। तो जो मुस्लिम तुष्टिकरण के आरोप लगाए जा रहे हैं वो सब उस रूप में ठीक नहीं है। मैं हिंदुओं का अहित नहीं करती, ये एक बड़ी बात थी। हिंदुओं का, अगर मैं मुसलमानों का कुछ साथ भी दे रही हूँ तो हिंदुओं का अहित नहीं कर रही। और दूसरी बात है, पिछले 2 साल में कोर्स करेक्शन भी हुआ था, पुरोहितों को, पंडितों को भी कुछ मुआवजा 3000 रुपये का मानदेय या इससे ज़्यादा का मानदेय देने की बात ममता ने की थी और दे रही थी। दुर्गा पंडालों के लिए भी वो 25,000 की जगह 50,000 का अनुदान दे रही थी। तो ये संख्या में उन्होंने बढ़ोतरी की थी, तो वो एक स्ट्रेटजी का हिस्सा है। चौथा, मैं सबसे बड़ी बात मानता हूँ, नंदीग्राम से ममता का लड़ना इस चुनाव का केंद्र बिंदु। SUVENDU ADHIKARI Nandigram में बीजेपी के साथ चले गए, उनके परिवार के और लोग चले गए। पूरे राज्य में इस तरह का एक चल गया प्रचार प्रसार भी बीजेपी की तरफ से हुआ कि ममता तो गई, ममता गई, दीदी गई, दीदी के साथ दीदी अकेली रह जाएगी, 2 मई को अकेली जाएगी व्हीलचेयर पर बैठकर राज्यपाल के पास अपना इस्तीफा देने के लिए। ये सारी चीज़ें फैलाई गई। तो ऐसे में कार्यकर्ता में हड़कंप था, समर्थकों में हड़कंप था, आम जनता में भी इस तरह का ये था कि लग रहा है ममता हार सकती है, बीजेपी जीत सकती है। जो फेंस सिटर वोटर होता है 5, 6, 7%, वो आमतौर पर भी ये देखता है कि कौन पार्टी जीत रही है, उसको वो वोट दे देता है। उधर सीपीएम और कांग्रेस में भी एक बड़ा धड़ा ऐसा था जो ममता को हराना चाहता था, लेकिन वो तो उसके वोट से ममता हार नहीं सकती थी, बीजेपी के वोट से हार सकती थी, तो वो बीजेपी को वोट दे रहा था। तो इन सब का तोड़ ममता ने नंदीग्राम से और सिर्फ नंदीग्राम से चुनाव लड़कर निकाला कि बेशक उनको पता था कि बड़ा मुश्किल है वो चुनाव जीतना उस सीट से, कि उनको लगा कि बेशक मैं हार जाऊं, लेकिन मेरी हार में भी बंगाल भर में तृणमूल कांग्रेस की जीत छुपी हुई होगी, क्योंकि ये जो कार्यकर्ता का मनोबल टूट रहा था उसको उन्होंने रोक लिया। आम समर्थकों का अपने अंदर जो विश्वास था उसको नए सिरे से अर्जित किया। जो फेंस सिटर है उसमें फिर संशय पैदा किया कि नहीं, ममता जीत भी सकती है, आखिर ममता नहीं जीत रही होती तो ममता अपना करियर क्यों दांव पे लगाती, आखिर पूरे 294 में से कहीं से भी ममता एक सुरक्षित सीट निकाल सकती थी, क्यों सुरक्षित सीट से नहीं लड़ रही, वो नंदीग्राम से ही क्यों लड़ रही है। SUVENDU ADHIKARI को ट्रेटर यानी गद्दार भी घोषित किया जाने लगा तृणमूल कांग्रेस के समर्थकों की तरफ से। उधर SUVENDU ADHIKARI ममता को फूफी या बेगम ममता ये सब कहने लगे, मीर जाफर उनको कहा जाने लगा, वो सारी कहानियाँ अलग हैं। लेकिन एक बड़ा नेता वही होता है, बड़ा नेता तभी बड़ा नेता बनता है जब वो धारा के खिलाफ जाकर कोई बड़ा फैसला करता है, उस फैसले पर टिका रहता है और वो फैसला उसकी जीत का आधार बनता है। ममता ने ये करके दिखा दिया है। अब फिलहाल ममता को तो कोरोना से लड़ना है, जैसे उन्होंने बीजेपी से लड़ाई लड़ी, बीजेपी को हराया, ऐसे ही कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़नी है और वो देखते हैं कि उसमें वो अगले कुछ दिनों में उनको पूरा जोर लगाना पड़ेगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि लेफ्ट और कांग्रेस को सोचना पड़ेगा कि आखिर ऐसा क्या होता है कि जहाँ जहाँ बीजेपी पाँव धरती है वहाँ वहाँ वो साफ होते चले जाते हैं। ये एक बड़ा सवाल है। शुक्रिया आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया।